अब इंटरसेप्ट क्यों जरूरी है, जरूरी है समझना और क्यों इसे डिफाइन करना जरूरी है। तो इंटरसेप्ट अगर मैं बात करूं तो रिप्रेजेंट करते हैं जनरली अल्फाबेट सी से। समझना बच्चा पार्टी क्या होता है। मान लो ये एक एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। अब यहां पे बच्चा पार्टी क्या हुआ, मैंने एक straight line बनाई, लेट से ये, ठीक है। अब इसके पैरेलल मान लो ये straight line का स्लोप ये है, सेम स्लोप की लाइन मैं दोबारा बना दूं इसके नीचे या इसके ऊपर, तो ये लाइन ए हो गई, ये बी हो गई, ये सी हो गई। सभी देखोगे सभी की सभी सेम एंगल बना रही हैं, तुम्हें समझ में भी आ रहा, अगर नहीं दिख रहा तो तुम ये देखो, अगर मैं यहां से पैरेलल लाइन खींची थी तो ये एंगल अगर थीटा होगा तो ये एंगल भी थीटा होगा, ये एंगल भी थीटा होगा, ठीक है। तो सेम इंक्लिनेशन पे है तो सभी के लिए टेन ऑफ थीटा सेम है, तो सभी का स्लोप क्या है, सेम है। यहां पे क्या लिख दूंगा, slope of A is equal to slope of B is equal to slope of C. मतलब हमें समझ में आ गया कि सेम स्लोप की एक से ज्यादा लाइन पॉसिबल है एक ही कोऑर्डिनेट एक्सिस पे। तो स्लोप सिर्फ एक ऐसी एक यूनिक बात नहीं है जिससे हम किसी भी straight line को यूनिकली डिफाइन करें। With the help of slope, अगर मैंने बोल दिया मान लो इनका स्लोप कितना आया था, लेट से हाफ आया, तो इसका भी स्लोप हाफ है, इसका भी हाफ है, इसका भी हाफ है, तीनों straight line अलग हैं लेकिन तीनों का स्लोप क्या है, सेम है। तो सिर्फ और सिर्फ स्लोप की मदद से हम एक किसी भी एक यूनिक किसी भी straight line को यूनिकली डिफाइन नहीं कर सकते। मतलब अगर मैंने सिर्फ स्लोप की इंफॉर्मेशन दे दी तो तुम उस straight line को पहचान लो, उसको यूनिकली डिफाइन कर लो या ड्रॉ कर लो, ये पॉसिबल नहीं है। मान लो मैंने कोई स्लोप दे दिया 0.5, तीनों का स्लोप 0.5 है, तुमसे बोल दिया कि कोई लाइन ड्रॉ करो 0.5 स्लोप की, तुमने ये ड्रॉ करी लेकिन मेरे हिसाब से जो मैंने सोची थी वो ये वाली सोची थी, तो एक एम्बिग्विटी है। तो किसी भी straight line को यूनिकली डिफाइन करने के लिए स्लोप के साथ साथ एक नया पैरामीटर चाहिए होता है जिसका नाम है इंटरसेप्ट। अब इंटरसेप्ट बेसिकली बहुत सिंपल सी बात है, इंटरसेप्ट का मतलब होता है कि ये straight line वाई एक्सिस को कहां कट कर रही है। जैसे अगर मैं बात करूं यहां पे, इसके लिए इंटरसेप्ट क्या है, जीरो है। ये चूंकि ऊपर है तो लेट से ये कोऑर्डिनेट तुम्हारे जो भी कोऑर्डिनेट है, लेट से इसके कोऑर्डिनेट क्या है बच्चा पार्टी, जीरो कॉमा ए है और इसके कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा माइनस ए है। तो इस लाइन के लिए जो इंटरसेप्ट है वो कितना है बच्चा पार्टी, प्लस का ए। इसके लिए जो इंटरसेप्ट है ये लाइन y एक्सिस को कहाँ पे टच कर रही है, y is equal to zero पे टच कर रही है, तो इसके लिए इंटरसेप्ट क्या है बच्चा पार्टी, जीरो है। इसके लिए इंटरसेप्ट क्या है बच्चा पार्टी, प्लस का ए है। और ये चूँकि निगेटिव नीचे टच कर रहा है तो इस लाइन के लिए जो इंटरसेप्ट होगा वो क्या होगा बच्चा पार्टी, निगेटिव होगा और माइनस का है। तो इंटरसेप्ट का सिंपली क्या मीनिंग होता है, वो straight line y axis को कहाँ पे टच कर रही है या कहाँ पे कट कर रही है। तो y एक्सिस, कोई भी straight line y axis को जहाँ पे कट करती है उस, उस कोऑर्डिनेट को, उस पॉइंट को, उस वैल्यू को क्या कहते हैं, इंटरसेप्ट ऑफ straight line कहते हैं। उस वैल्यू को क्या कहते हैं, इंटरसेप्ट ऑफ straight line कहते हैं। यहाँ तक सभी लोग क्लियर हैं कि इंटरसेप्ट का मीनिंग क्या हुआ, ठीक है। इंटरसेप्ट का मीनिंग क्या हुआ, तो इंटरसेप्ट का मीनिंग यहाँ से लिख सकते हो, value of y when x is equal to zero. इन सभी पॉइंट पे देख रहे हो x क्या है, जीरो, मतलब y एक्सिस को टच करो, y एक्सिस, पूरी y एक्सिस को क्या कहते हैं, y, y एक्सिस के हर एक पॉइंट पे क्या होता है, x की वैल्यू जीरो होती है। तो जब x की वैल्यू जीरो है तब जो y की वैल्यू मिल रही है वो क्या हो जाएगा, intercept of for that straight line हो जाएगा। कंफर्टेबल है, क्लियर है? कुछ क्वेश्चंस करते हैं, जैसे प्रीवियस वाले क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में अगर तुम्हें इंटरसेप्ट की वैल्यू पूछ दी जाती, स्लोप तो तुम निकाल चुके हो, इंटरसेप्ट अगर यहाँ पे पूछा जाता तो क्या लिख देते, यहाँ पे जैसे एट लिखा है तो y एक्सिस को कहाँ पे टच कर रहा है, आठ पे, तो यहाँ पे इसका इंटरसेप्ट क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। कंफर्टेबल है? इसी तरह मान लो इस क्वेश्चन में तुमसे इंटरसेप्ट की वैल्यू पूछ दी, अगेन y एक्सिस को कहाँ टच कर रहा है, आठ पे, तो यहाँ पे भी इंटरसेप्ट क्या हो जाएगा, आठ। कंफर्टेबल है? मान लो इस क्वेश्चन में तुम्हें इंटरसेप्ट की वैल्यू तुम्हें क्या करना पड़ेगा, लाइन को एक्सटेंड करना पड़ेगा, और जहाँ पे ये कट कर रहा होगा, ये जो भी कोऑर्डिनेट होगा मिड में तो वन पॉइंट फाइव के आसपास होगा, तो इंटरसेप्ट निकालना पड़ेगा यहाँ पे। तो जहाँ पे भी, यहाँ पे कहाँ कट कर रहा है, जीरो पे ही कट कर रहा है, तो इस केस में इंटरसेप्ट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो समझ में आ रहा है कि इंटरसेप्ट कैसे निकालते हैं और क्या होता है। कुछ और क्वेश्चन मैं देता हूँ जिसमें तुम्हें इंटरसेप्ट की वैल्यू बतानी होगी। प्रीवियस कुछ क्वेश्चन देता हूँ जिसमें आपको इंटरसेप्ट की वैल्यू बतानी होगी। एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये कोऑर्डिनेट है zero comma two. First question intercept बताना है सिर्फ। सेकंड क्वेश्चन, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये zero comma minus three three. इस केस में बताना इंटरसेप्ट कितना होगा, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ये इधर आ रहा है, ये तुम्हारा जीरो कॉमा फाइव है और बस ठीक है। इन तीनों केस में तो जहाँ पे वाई एक्सिस को टच कर रहा है, यहाँ पे टू कर रहा है तो इस केस में इंटरसेप्ट टू है, यहाँ पे कहाँ माइनस थ्री पे कर रहा है तो इंटरसेप्ट कितना हो जाएगा, माइनस का थ्री होगा। यहाँ पे कहाँ टच कर रहा है, प्लस के फाइव पे कर रहा है तो यहाँ पे इंटरसेप्ट क्या हो जाएगा, प्लस का फाइव। मतलब समझ लेना सिंपल सी बात है, जब एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है मतलब वाई एक्सिस पे वो straight line जिस पॉइंट पे कट कर रही है तो वो वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाता है, intercept of that straight line हो जाता है। एज सिंपल एज दैट। बहुत सिंपल कंसेप्ट है इसका इंटरसेप्ट का। आई होप आप सभी लोग कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे कि इंटरसेप्ट क्या होता है और समझ चुके होंगे। ठीक है, आगे बढ़ा जाए। अब नेक्स्ट एक कंसेप्ट आता है, that is equation of straight line. देखा जाए दोस्तों क्या होती है equation of straight line, y is equal to m x plus c। ये एक स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है straight line की। Y is equal to m x plus c क्या होती है, स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है straight line की। यहाँ पे m क्या हो बता रहा होता है बच्चा पार्टी, स्लोप ऑफ लाइन, और यहाँ पे इंटरसेप्ट क्या बता रहा होता है, c क्या बता रहा होता है, इंटरसेप्ट। C क्या बता रहा होता है, इंटरसेप्ट। तो कोई भी straight line अगर दे रखी है उसका स्लोप निकाल के और इंटरसेप्ट की वैल्यू निकाल के आप उसकी इक्वेशन बहुत इजीली लिख सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं तुम्हें एक क्वेश्चन देता हूं जिसकी तुम्हें इक्वेशन लिखनी पड़ेगी। मान लीजिए ये आपका एक्स एक्सिस है और ये आपका वाई एक्सिस, क्लियर है। ये आपकी straight line है जिसके लिए मैं कोऑर्डिनेट्स मेंशन कर दे रहा हूँ zero two four six one two three four one two three four five six. या इस कोऑर्डिनेट को मैं थोड़ा चेंज करूंगा, ये कोऑर्डिनेट है तीन छः नौ, ठीक है, तीन छः नौ। तो आपको इस लाइन की, इस straight line की इक्वेशन लिख के, इस फॉर्म में इक्वेशन लिख के आपको बताना है। तो क्या करोगे, सबसे पहले तो फॉर्म करोगे स्ट्रेट, आप इसका स्लोप फॉर्म करोगे। स्लोप फाउंड करने के लिए जो, जो इनिशियल वैल्यू है, यहाँ पे इसके कोऑर्डिनेट्स अगर ये y में थ्री है तो x में तो जीरो है, तो इसके इनिशियल कोऑर्डिनेट तो जीरो कॉमा थ्री हो गए। फाइनल कोऑर्डिनेट निकालने के लिए यहाँ देखोगे, ये देखोगे, अरे यार, तो x कोऑर्डिनेट कितना है 6, y कोऑर्डिनेट कितना है 9। कंफर्टेबल है, कंफर्टेबल है दोस्त। तो यहाँ पे अगर मैं 0 से लेके 6 तक जा रहा हूँ तो डेल्टा x कितना हो जाएगा, यहाँ पे 6 हो जाएगा, और 3 से 9 जा रहा हूँ तो डेल्टा y कितना हो जाएगा, यहाँ 9 है यहाँ 3 है, कितना हो जाएगा, ये भी 6 हो जाएगा। यहाँ तक कंफर्टेबल है। तो स्लोप की अगर मैं बात करूँ, y final minus y initial upon x final minus x initial से भी कर दूँ तो y फाइनल कितना था बच्चा पार्टी 9, इनिशियल कितना था 3, x फाइनल कितना था बच्चा पार्टी 6, इनिशियल कितना था 0, तो 6 माइनस 0, तो छः बटा छः that is equal to plus का 1। और वैसे भी हमें दिख रहा है स्लोप इस तरह से लाइन जा रही है तो ये एक पॉजिटिव स्लोप की straight line है। तो स्लोप तो पता चल गया। अब इंटरसेप्ट फाइंड करते हैं तो हमें पता चल गया सिंपली इंटरसेप्ट तो सिंपल सा दिख रहा है 3 है। स्लोप की वैल्यू पता चल गई, इंटरसेप्ट की वैल्यू पता चल गई। अब इक्वेशन ऑफ straight line लिखना है, ये बच्चों का खेल है। बच्चों का खेल कैसे है, जो भी इक्वेशन थी इस इक्वेशन में m और c की वैल्यू पुट कर देंगे, इक्वेशन ऑफ straight line आ जाएगी। That is y is equal to m कितना है 1 इंटू एक्स प्लस 3, तो यहाँ से y is equal to x plus 3, ये आपकी इक्वेशन ऑफ straight line. इस straight line की इक्वेशन आ गई y is equal to x plus 3। इसी तरीके से आप किसी भी straight line की इक्वेशन बहुत इजीली लिख सकते हैं। यहां तक क्लियर है दोस्त? आगे बढ़ जाएँ, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं दोस्त। इस straight line की आपको इक्वेशन लिखनी है। तो सबसे पहले तो स्लोप निकालोगे। अगर इसके कोऑर्डिनेट लिखोगे इस पॉइंट के तो x कोऑर्डिनेट कितना है 0, y कोऑर्डिनेट कितना है 20, इसका x कोऑर्डिनेट कितना है 8, लेकिन y कोऑर्डिनेट क्या है 0। सबसे पहले तो क्या करोगे, इसका आप स्लोप निकालोगे। स्लोप लिख देते हैं। स्लोप कितना होता है बेटा, y final minus y initial upon x final minus x initial. ये तुम्हारा x फाइनल है, ये तुम्हारा y फाइनल है, ये तुम्हारा x इनिशियल है, ये तुम्हारा y इनिशियल है। तो y फाइनल कितना है 0, इनिशियल कितना था y, 20, x फाइनल की बात करें तो कितना है 8, x इनिशियल कितना है 0, तो जो स्लोप आ जाएगा वो माइनस का बीस बटा आठ आ जाएगा, 4 से काट दोगे तो minus five by two is the slope. Slope आपको पता चल गया माइनस का फाइव बाई टू है। इंटरसेप्ट की वैल्यू लिख लेते हैं, वाई एक्सिस को कहाँ कट कर रहा है, प्लस के 20 पे, तो इंटरसेप्ट क्या हो गया, प्लस का 20 हो गया। तो अब तुम्हें इंटरसेप्ट भी पता है और तुम्हें स्लोप की वैल्यू भी माइनस का फाइव बाई टू पता है, माइनस का फाइव बाई टू पता है। तो क्या इक्वेशन आप बहुत इजीली लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। Y is equal to क्या हो जाएगा, एम एक्स प्लस सी, ठीक है। Y is equal to slope की वैल्यू कितनी है, माइनस का five by two times x plus intercept कितना है बच्चा पार्टी, 20। तो ये इक्वेशन है। कई बार इस इक्वेशन को क्या कर दोगे, ये दोनों टर्म इधर ले आओ, तो y minus five by x इधर आएगा तो कितना हो जाएगा, plus five by two times x, वो इधर आएगा तो कितना आ जाएगा, minus twenty equal to zero. तो इस इक्वेशन को चाहो तो इस फॉर्म में भी लिख सकते हो और चाहो तो इस फॉर्म में भी लिख सकते हो, दोनों ही सही है भाई। एक इक्वेशन इक्वालिटी के उस साइड है, एक इक्वालिटी के इस साइड ले आया, कंफर्टेबल है। तो कोई भी straight line अगर दे रखी होगी तो उसका स्लोप निकाल सकते हैं, इंटरसेप्ट निकाल सकते हैं, इस इक्वेशन में चिपका सकते हैं और straight line की इक्वेशन निकाल सकते हैं, ठीक है। या इसका रिवर्स क्वेश्चन आ सकता है कि आपको straight line आ सक दे रखी हो, इक्वेशन दे रखी हो, ड्रॉ करने को है, जैसे कि ड्रॉ द straight line, और straight line क्या है, y is equal to minus का two x plus five first part में, और सेकंड पार्ट में y is equal to four x minus ten. ये दो इक्वेशन आपको इस, तो जब आप ड्रॉ करोगे बच्चा पार्टी तो ये x एक्सिस, ये आपका y एक्सिस। पहली बात देखोगे स्लोप, तो ये टर्म जो है क्या बच्चा पार्टी, ये m दे रखा है माइनस टू, और ये देखोगे तो यहां से पता चलेगा इंटरसेप्ट कितना है, प्लस का फाइव। तो माइनस टू इंटरसेप्ट, स्लोप क्या है माइनस टू और इंटरसेप्ट फाइव है, मतलब जो straight line y एक्सिस को कट कर रही होगी वो कौन से कोऑर्डिनेट पे कर रही होगी, फाइव पे, ठीक है। निगेटिव स्लोप है, माइनस का टू है, मतलब इस तरीके से नीचे आएगी। तो ये कोई जो straight line होगी वो कुछ इस तरीके से जा रही होगी। straight line क्या होगी बच्चा पार्टी, कुछ इस तरीके से। निगेटिव स्लोप है मतलब नीचे की तरफ। भाई निगेटिव स्लोप की लाइन कभी भी बनाओगे तो उसके ऊपर क्या कर दोगे, साइकिल ड्रॉ करोगे तो देखोगे वो नीचे जा रही है, माइनस टू। तो ये कोई रफ डायग्राम है, बाकी तुम्हें ये कोऑर्डिनेट निकालने हैं। तो देखो <clears throat> X की वैल्यू क्या हो, ये कोऑर्डिनेट क्या है यहाँ पे, ये तो तुम सर्टेन हो ना कि जब भी एक्स एक्सिस को कट करेगी तो इसका वाई कोऑर्डिनेट जीरो है, तो इसका कोऑर्डिनेट नहीं मालूम, लेकिन ये तो मालूम है वाई कोऑर्डिनेट जीरो है। इस इक्वेशन में y की वैल्यू जीरो पुट कर दीजिए। जैसे ही जीरो पुट करेंगे, ये कोऑर्डिनेट निकालने के लिए क्या करना है आपको, y की वैल्यू क्या पुट कर देनी है, जीरो। तो y की वैल्यू जैसे ही जीरो पुट करते हैं तो माइनस का टू एक्स प्लस फाइव, यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी सॉल्व करके फाइव बाय टू। तो ये कोऑर्डिनेट तुम्हारा कितना आ गया, five by two comma zero. तो ये एक आपकी इक्वेशन ग्राफ आ गई। अब सेकंड ग्राफ की बात करते हैं, y is equal to four x minus ten को, इसको नेक्स्ट पेज पे बनाते हैं दोस्त, ठीक है। तो सेकंड जो ग्राफ था अपना वो क्या था, y is equal to minus four x plus, नहीं, फोर एक्स माइनस टेन था, यही है। इससे अगर आप कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा जो स्लोप है वो फोर है। इसमें अगर आप देखेंगे तो स्लोप क्या मिल जाएगा, प्लस का फोर मिल जाएगा, और लेकिन इंटरसेप्ट क्या है, माइनस का टेन है। अब यहाँ पे अगर बच्चा पार्टी में ये ग्राफ बनाता हूं तो ये एक्स एक्सिस, ये y axis, intercept minus ten, मतलब ये यहां कहीं माइनस के टेन से ग्राफ शुरू होगा, और स्लोप कैसा है, प्लस का फोर है, मतलब ऊपर की तरफ जाएगा, तो ये लाइन ऐसे जाएगी। मान लो तुमसे बोल दिया कि भाई ये वाला को पॉइंट के कोऑर्डिनेट भी बताओ, एक्स एक्सिस को कहाँ कट रहा है, तो हमें ये तो पता है कि एक्स कोऑर्डिनेट तो नहीं पता, लेकिन वाई कोऑर्डिनेट तो हंड्रेड परसेंट पता है ना कि जीरो होगा। तो जहां पे भी एक्स एक्सिस को कट कर रहा होगा पे वहां पे वाई की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। इस इक्वेशन में वाई की वैल्यू जीरो पुट करिए तो zero is equal to four x minus ten हो जाएगा। यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ten by four, that is equal to again five by two ही आ रहा है, तो आंसर आ जाएगा फाइव बाय टू। तो five by two comma zero से इस तरह से आप क्या कर सकते हो, कोई भी straight line की अगर इक्वेशन दे रखी है तो उससे उसका ग्राफ ड्रॉ कर सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात है नहीं, बहुत सिंपल सी बात है। थोड़े बहुत क्वेश्चन और कर लेते हैं। ये कह रहा है can not add more than hundred page, तो इसके इलस्ट्रेशन नहीं करना, ठीक है। अब होमवर्क में कुछ क्वेश्चन है, उससे आप कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे क्वेश्चन आते हैं। यहाँ तक आई होप आप सभी लोग बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक नंबर कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे, मजे के साथ मजे कर रहे होंगे, और straight line के बारे में जितनी बातें बताई आपको, आप सभी लोग को हंड्रेड।